नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त Pradeep Kumarbangde. आपका इस कार्यक्रम में स्वागत है जिस कार्यक्रम का नाम है आपकी फरमाइश। दोस्तों, आपकी फरमाइश में आज मैं आपको बताऊंगा बबूल के बारे में। हाँ दोस्तों, बबूल के बारे में तो हम सभी जानते हैं, करीब करीब सभी लोग को मालूम है कि मुंह के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। टीवी में बहुत सारे ऐड भी आते हैं, लेकिन आज मैं आपको बताऊंगा इसके ऐसे ऐसे इलाज जो आप अभी तक जानते नहीं होंगे। दोस्तों, बबूल एक ऐसा पौधा है जो घर के आसपास कहीं भी आसानी से दिख जाता है, मिल जाता है, लग जाता है और ये कभी मरता भी नहीं है। तो दोस्तों, पहली बात तो ये कि अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो आपसे अनुरोध है कि आप इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें और अपने सुझाव अवश्य दें। दोस्तों, आइए मैं आपको बताता हूँ कि जो है बबूल से क्या फ़ायदा है। दोस्तों, बबूल से सबसे पहली बात तो ये कि मुंह के रोग के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। बबूल, जामुन और खुली हुई फिटकरी का काढ़ा बनाकर उस काढ़े से कुल्ला करने पर मुंह के सभी रोग दूर हो जाते हैं। बबूल की छाल को बारीक पीस कर पानी में उबाल कर कुल्ला करने से मुंह के छाले दूर हो जाते हैं। बबूल की छाल का काढ़ा बनाकर दो से तीन बार गरारे करने से मुंह के छाले ठीक हो जाते हैं। दांतों का दर्द, बबूल की फली के छिलके और बादाम के छिलके की राख में नमक मिलाकर मंजन करने से दांत का दर्द दूर होता है। बबूल की छाल के काढ़े से कुल्ला करने से दांतों का दर्द, सड़न सब मिट जाती है। रोजाना सुबह नीम या बबूल के दातुन से मंजन करने से दांत साफ, मजबूत और मसूड़े मजबूत होते हैं। वीर्य के रोग के लिए बबूल की कच्ची फली सुखा लें और मिश्री मिलाकर खाएं, इससे वीर्य रोग से लाभ होगा। 10 ग्राम बबूल की मुलायम पत्ती को 10 ग्राम मिश्री के साथ पीसकर पानी के साथ लेने से वीर्य रोग में लाभ होता है। बबूल की 100 ग्राम गोंद भून ले, इसे पीसकर 50 ग्राम पीसी हुई अश्वगंधा मिला दें। इसे 5-5 ग्राम सुबह शाम हल्के गर्म दूध से लेने से वीर्य के रोग से लाभ मिलेगा। बबूल के गोंद को घी में तलकर उसका पाक बनाकर खाने से पुरुष का वीर्य बढ़ता है और प्रसूत काल स्त्रियों को खिलाने से उनकी शक्तियां भी बढ़ती है। बबूल का पंचांग लेकर पीस लें और आधी मात्रा में मिश्री मिलाकर एक चम्मच की मात्रा में सुबह शाम नियमित सेवन करने से कुछ ही समय में वीर्य रोग से लाभ मिलता है। कुल मिलाकर ये दोस्तों कि आप जो है बबूल के गोंद से जो है लड्डू बनाइए और खाइए। बहुत गर्म होता है तो सावधानी से खाएं, ज़्यादा ना खाएं। और खाने के समय यही है कि जब बहुत ठंड पड़ रही हो तब इसका खाएं। बड़े बुज़ुर्ग भी खा सकते हैं, बहुत फ़ायदा, बहुत अच्छा लगता है इसका लड्डू खाने में, तो शरीर में ताकत आ जाती है। तो जो है बबूल के गोंद का लड्डू बना के खाएं, बहुत फ़ायदा होगा। बलबीरी की वृद्धि, बबूल के गोंद को घी में भून कर उनका पकवान बनाकर सेवन करने से मनुष्य के सेक्स करने की ताकत बढ़ती है, वीर्य की कमी को भी दूर करता है।
धातु पुष्ट के लिए जो है बबूल की कच्ची फली के रस में एक मीटर लंबे और एक मीटर चौड़े कपड़े को भिगोकर सुखा लें। एक बार सूख जाने पर उसे दोबारा भिगाकर सुखा लें। इस प्रकार प्रक्रिया को चौदह बार करें। इसके बाद उस कपड़े को चौदह भागों में बांट लें और रोज़ाना एक टुकड़े को ढाई सौ ग्राम दूध में उबाल कर पीने से धातु की पुष्टि होती है। स्तन। बबूल की फलियों के चेप से किसी कपड़े को भिगोकर सुखो ले। इस कपड़े को स्नान स्तनों पर बांधने से ढीले स्तन कठोर हो जाते हैं। मासिक धर्म संबंधित विकार। चार दशमलव पाँच ग्राम बबूल का भुना हुआ गोंद और चार दशमलव पाँच ग्राम गेरू को एक साथ पीसकर रोज़ाना सुबह फकी लेने से मासिक धर्म में अधिक खून का आना बंद हो जाता है। बीस ग्राम बबूल की छाल को 400 मिलीलीटर पानी में उबालकर बचे हुए 100 मिलीलीटर काढ़े को दिन में तीन बार पीने से मासिक धर्म में अधिक खून आना बंद हो जाता है। बाझपन दूर करने के लिए बबूल के पेड़ के तने में एक कोड़ा सा निकलता है, जिसे कीकर का बांदा कहा जाता है। इसे लेकर पीसकर छाया में सुखाकर चूर्ण बना लें। इस चूर्ण को तीन ग्राम की मात्रा में माहवारी के खत्म होने के अगले दिन से तीन दिन तक सेवन करें, फिर पति के साथ संभोग करें। इससे अवश्य गर्भवती धारण हो जाएँगी। प्रदर रोग। चौदह से अट्ठाईस मिलीलीटर बबूल की छाल का काढ़ा दिन में दो बार पीने से प्रदर रोग से लाभ होता है। चालीस मिलीलीटर बबूल की छाल और नीम की छाल काढ़ा रोज़ाना दो से तीन बार पीने से प्रदर रोग से लाभ मिलता है। दो से तीन ग्राम अश्वगंधा चूर्ण को एक ग्राम वंशलोचन दोनों मिलाकर सुबह शाम दूध के साथ सेवन करने से प्रदर रोग मिट जाता है। रक्त प्रदर। पाँच दशमलव पाँच ग्राम बबूल, राल, गोंद और रसौत को लेकर पीसकर चूर्ण बना ले। इसे पाँच ग्राम की मात्रा में चूर्ण के साथ रोज़ाना सेवन करने से रक्त प्रदर मिट जाता है। योनि का संकुचन। दस ग्राम बबूल की छाल को 400 मिलीलीटर पानी में पकाएँ। ये जब 100 मिलीलीटर की मात्रा में बचे तो इसे दो दो चम्मच की मात्रा में सुबह शाम पीने से और इसे काढ़े में थोड़ी सी फिटकरी मिलाकर योनि में पिचकारी देने से योनि मार्ग शुद्ध होती है और श्वेत प्रदर ठीक होता है। बबूल, बेर, कचनार, अनार, नीलश्री को बराबर मात्रा में लेकर पीस ले, उबाल ले, उसी समय उसमें कपड़ा डालकर भिगो ले, फिर उसके पानी से छींटे दे और कपड़े को योनि में रखें, इससे योनि सिकुड़ जाती है।
सूती का रोग 10 ग्राम बबूल की आंतरिक छाल और तीन काली मिर्च को एक साथ पीसकर सुबह शाम खाने से पथ्य से सिर्फ़ बाज़ार की रोटी और गाय का दूध पीने से भयंकर सूती का रोग भी स्त्रियों की बाधा स्त्रियों को, स्त्रियाँ भी बच जाती हैं और ये रोग से मुक्ति मिलती है। संतान, बबूल के पत्तों का दो से चार ग्राम चूर्ण रोज़ाना सुबह खाने से सुंदर बालक का जन्म होता है। अतिसार दस्त। बबूल के पत्तों के रस में मिश्री और शहद मिलाकर पीने से अतिसार में लाभ मिलता है। बबूल के पत्ते, बबूल के तीन से चार ग्राम कोमल पत्तों का चूर्ण दिन में दो बार लेने से अतिसार का रोग ठीक होता है। बबूल की पत्तियों के रस को छाछ में मिलाकर रोगी को पिलाने से हर प्रकार का अतिसार लाभ ठीक होता है। आँखों का दर्द एवं सूजन। बबूल के पत्तों को पीसकर रस निकालकर एक दो बूंद आँखों में टपकाने से अथवा स्त्री के दूध के साथ आँख पर बांधने से आँखों की पीड़ा और सूजन मिट जाती है। बबूल के पत्तों को बारीक पीसकर उसकी टिकियाँ बनाकर रात को सोते समय आँखों पर बांधने से आँखों का दर्द, जलन के रोग से राहत मिलती है। आँखों से पानी बहना। बबूल के पत्ते को बारीक पीस लें और इसके बाद उसमें थोड़ा सा शहद मिला लें, फिर इसे काजल के समान आँखों पे लगाने से आँखों से निकल, निकलता खत्म हो जाएगा। पानी जो है निकलता है आँखों से वो ख़त्म हो जाएगा। कंठ पेशियों का पक्षाघात। बबूल की छाल के काढ़े से रोज़ाना दो बार गरारा करने से गले की शिथिलता समाप्त हो जाती है, गले के रोग। बबूल के पत्ते और छाल एक बड़ की छाल सभी को बराबर मात्रा में मिलाकर एक ग्लास पानी में भिगो देते हैं। इस तैयार हीम से कुल्ले करने से गले के रोग मिट जाता है। दोस्तों, इसका कुल्ला करने से जो है आपके गले का रोग ठीक हो जाएगा। बबूल के रस में कली का चूना मिलाकर चने के बराबर गोली बनाकर चूसने से सर्दी के कारण बैठा हुआ गला ठीक हो जाएगा। बबूल की छाल को पानी में डालकर उबालकर इसके पानी से गरारा करने से गले की सूजन दूर होती है। बहुत फ़ायदेमंद है दोस्तों, आप इसको पेट के सभी बीमारियों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। बबूल के आंतरिक छाल का काढ़ा बनाकर उस काढ़े को एक दो ग्राम की मात्रा में मट्ठे के साथ पीने से जो है पेट के सभी रोग समाप्त हो जाते हैं। अमावस अमा अमाशय का घाव, बबूल की गोंद पानी में घोल कर पीने से अमाशय यानी पेट और आंतों के घाव तथा पीड़ा मिट जाती है। पेट दर्द।
बबूल की छाल का रस दही के साथ मिलाकर पीने से पेट के दर्द, दस्त से आराम मिलता है। हड्डी टूटने पर। दोस्तों, हड्डी टूटने पर छः ग्राम बबूल की जड़ के चूर्ण को शहद और बकरी के दूध में मिलाकर पीने से तीन दिन में ही टूटी हुई हड्डी जुड़ने लगती है। छः ग्राम बबूल के पंचांग का चूर्ण शहद और बारीक बकरी के दूध में मिलाकर पीने से तीन दिन में टूटी हुई हड्डी जुड़ती है। बबूल के बीजों को पीसकर तीन दिन तक शहद के साथ लेने से अस्थि भंग दूर होती है और हड्डियाँ वज्र के समान मज़बूत होती है। दांत, दांत के लिए सांप की केचलू में बबूल का गोंद मिलाकर दांत के स्थान पर पट्टी बाँध दें। इससे जो है दांत समाप्त हो जाएगा। रक्त बहना, बबूल की पत्ती, आम का बौर और मोचरस के पेड़ की छाल और लसौड़े के बीज को एक साथ पीस लें और इस मिश्रण को दूध के साथ मिलाकर पीने से खून बहना बंद होता है। प्रमेह, बबूल के अंकुर को सात दिन तक सुबह शाम दस दस ग्राम चीनी के साथ मिलाकर खाने से प्रमेह से पीड़ित रोगों को लाभ मिलता है। कानों के बहने पर बबूल की छाल का काढ़ा बनाकर तेल, तेज और पतली धार से कान में डालें। इसके बाद एक सलाई लेकर उसके बारीक कपड़ा या रुई लपेट कर धीरे धीरे कान इधर उधर घुमाएँ। फैली हुई फुटकरी का थोड़ा सा पानी कान में डालें, इस, इससे कान का बहना बंद हो जाएगा। शक्तिवर्धक। बबूल की गोंद को घी के साथ तलकर उसके दो गुनी चीनी मिला दें। इसे रोज़ाना 20 ग्राम की मात्रा में लेने से शक्ति में वृद्धि होती है। कफ आदि। बबूल के पत्ते और जीरे और स्याही जीरा के बराबर मात्रा में पीस कर लें। इसकी 10 ग्राम की फाकी रात के समय रोगी को देने से कफ अतिसार मिट जाता है। खूनी दस्त। 10 ग्राम बबूल के गोंद को 50 मिलीलीटर पानी में भिगोकर मसल कर छान कर पिलाने से अतिसार और रक्त अतिसार मिट जाता है। प्यास। प्यास और जलन में इसकी छाल के काढ़े का मिश्रण मिश्री में मिलाकर लेने से लाभ होता है। अरुचि में भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। पीलिया। बबूल के फूलों को मिश्री के साथ मिलाकर बारीक पीसकर चूर्ण तैयार करें। फिर इस चूर्ण को 10 ग्राम की फाकी रोज़ाना दिन में देने से पीलिया रोग मिट जाता है। बबूल के फूलों के चूर्ण के बराबर मात्रा में मिश्री मिलाकर 10 ग्राम रोज़ाना खाने से पीलिया रोग नष्ट होता है। सुजाक।
बबूल की 10 से 12 मुलायम पत्तियों को एक गिलास पानी में भिगोकर आसमान के नीचे रखें और सुबह उस पानी को छान कर पिएँ। इससे सुजाक रोग और पेशाब की जलन से आराम मिलेगा। कमर के दर्द, बबूल की छाल, फली, गोंद बराबर मात्रा में पीस ले। इस चम्मच की मात्रा में दिन में तीन बार सेवन करने से कमर दर्द में राहत मिलती है। बबूल के फूल और सज्जी बराबर मात्रा में मिलाकर सुबह सूरज उगते समय एक ग्राम की मात्रा खाने से कमर दर्द से राहत मिलती है। पसीना अधिक आने पर भी जो बबूल के पत्ते और बाल अरहर की बराबर मात्रा में चूर्ण बनाएँ, इस चूर्ण को सारे शरीर पर मालिश करें, पसीना आना बंद होगा। घाव के लिए फ़ायदेमंद है, खांसी के लिए, पायरिया के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। बबूल की छाल का काढ़ा बनाकर कुल्ला करें। गुदा पाक, बबूल की छाल का काढ़ा बनाकर गुदा को रोज़ाना तीन से चार बार धोएँ। रोज़ाना इससे गुदे को धोने से गुदा पाक जल्दी ठीक होता है। सीने में घाव, 10 ग्राम बबूल की मुलायम पत्ती और 10 ग्राम अनार की पत्ती, 10 ग्राम आंवला और 6 ग्राम धनिया लेकर रात को ठंडे पानी में भिगो दें। इसे सुबह मसल कर और छान कर इसमें थोड़ी सी मिश्री मिलाकर रख दें। ये पानी दिन में तीन से चार बार पीने से मुँह से खून आना बंद होता है। जीभ और मुँह का सूखना, सूखापन के लिए जो बबूल की गोंद मुँह में रखकर चूसें, इससे राहत मिलेगी। बवासीर में बहुत फायदा, बबूल के बांधों को काली मिर्च के साथ पीस लें। इस मिश्रण को पानी के साथ रोजाना सुबह शाम पीने से बवासीर में खून का निकलना बंद होगा। मधुमेह रोग के लिए बहुत ही फायदेमंद है। बबूल की कोमल पत्ती को पीसकर सिल पर दोनों के साथ पीस लें और साथ ही चार से पाँच काली मिर्च भी डाल दें। छान कर सुबह शाम पिए, इससे मधुमेह के रोग में लाभ मिलेगा। तीन ग्राम बबूल के गोंद का चूर्ण पानी के साथ या गाय के दूध के साथ दिन में तीन बार रोजाना सेवन करने से मधुमेह के रोग से लाभ पहुँचता है। मोटापा दूर करने के लिए बबूल के पत्तों के पानी के साथ पीसकर शरीर पर लगाने से मोटापा दूर होता है। कोढ़ कुष्ठ रोग के लिए 30 ग्राम बबूल की छाल का हीम यानी शरबत बनाकर पीने से कोढ़ रोग समाप्त होता है। तो दोस्तों, आपको ये जानकारी ज़रूर अच्छी लगी होगी। तो इसी के साथ अपने दोस्त Pradeep Kumar Bangde को इस कार्यक्रम से जाने की इजाज़त दीजिए। नमस्कार, जय हिंद। नमस्कार।